पाजी मजफर हसेन की एले सुनतवल जमाद के उपर कड़ी तनकीद के बाद आज उल्मा एले सुनतवल जमाद ने कड़ा नोटस लेते हुए उन्हें एक जून का वक्त दिया है कि एक जून से कबल इन तमाम चीज़ों के लिए आप एले सुनत वल जमात के तमाम उल्मा के पास रजू करें और इन तमाम बातू पर जवाब दें अगर ऐसा नहीं होता है तो शरीयत के इसाथ से उन पर डंट लगना लाजमी है आए देखते हैं उल्मा ले सुनत वल जमात ने क्या कहा आग यह तमाम उल्मा ले सुनत ने एक बात की तायित की है वो यह है के हदरत नांगा बाजी साथ रहमतुल्ह थाला लिए के पोते, जो बरई के बरई के अंदर रहते हैं बाजी मुझवर साथ अनुने पिषले दिनों में कुछ ऐसे अकफाल कहें गें जो मुस्टफा करीम इसलायम की शरियत के खिलाफैं राजोरी जम्मू के अलमाई किराम मौजूद थे उनों में लोटिस भी जारी कर दिया है और बाजी साब तक इतला पहुंचा दिया है कि वो एक जून से पहले पहले वो अलमाई किराम के अदालत के अंदर तश्रीव लाएं और अपने अक्वाल के वजाहत भी करें और इन सारी चीज़ों से रुजू भी करें अगर वो रुजू नहीं करेंगे तो फिर हुक्म इशरा वाज़ तोर पर उनके लगा दिया जाएगा क्या जमात अले सुन्मत इस बात की ताहिद करती है ये सारे लोग अगर बाजी साहब में अगर रुजू नहीं किया तो सारे लोगों की क्या यही राया है कि उनके उपर उप में शरा लगना चाहिए तो ये सारे अनमाई कराम ने इस बात की ताहिद कर दी है और सारे अनमाई कराम का बाजी साहब से यहीं मतलबा है कि बहुत बड़े खानदान के साथ आपका तालुख है और हम उसी खानदान के नोकर भी है साधात किराम के हम मुटकिद भी है नभी पाक अलिए असलाथ असलाम की शरियत मुतारा के पैरेदार भी है एक बात सारे लोग सुख़ाएं